बताएं सर।
टेलीकॉम सेक्टर पर फोकस है और टेलीकॉम सेक्टर के तीन स्टॉक आज मेरे रडार पे, जिसमें से दो में खरीदारी की राय है। तीसरा कौन सा है वो आपको बाद में गेस करना है, ठीक है। पहले बता देता हूँ, भारती एयरटेल यहाँ खरीदारी करने की राय है। फ्यूचर्स में बारह सौ छियासी का स्टॉपलॉस लगाइए, तेरह सौ बीस और तेरह सौ बत्तीस दो टारगेट के लिए। आ, काम वोडाफोन आइडिया का अच्छा हुआ है, मजे भारती एयरटेल लेगा क्योंकि सेक्टर लीडर है, प्योर टेलीकॉम प्ले है और अगर इतना भरोसा वोडाफोन आइडिया पर है इन्वेस्टर्स का तो भारती पर क्यों नहीं, है ना।
एग्जैक्टली होना चाहिए बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक अगले दो साल में आसानी से यहाँ से पचास परसेंट की बढ़त बनाने को तैयार है। ध्यान से, आसानी से यहाँ से पचास परसेंट अगर भारती एयरटेल और चल जाए तो मुझे सरप्राइज नहीं होगा। इससे ज़्यादा चले तो मुझे लगेगा हाँ कुछ तुमने करके दिखाया, इतना तो इसका बनता है, बिल्कुल बनता है।
बनता है।
तो मुझे लगता है अच्छा, रिलायंस जियो के नंबर भी इन लाइन है, ऐसा नहीं कि वहाँ कोई डिसअपॉइंटमेंट हो। वोडाफोन आइडिया को जो रेस्पॉन्स मिल रहा है वो इसके लिए पॉजिटिव ही है। Telecom sector ready to blast. कोई म्यूचुअल फंड में आप देखिए जिसमें अगर टेलीकॉम सेक्टर को लेकर अलग स्पेसिफिक थीम थीम फंड हो, पैसा डाल के शांति से बैठ जाइए।
आराम से, ठीक ओके।
ये तो पहला भारती एयरटेल। एक और स्टॉक है जो इसी स्पेस से इंडस टावर, इसके भी फ्यूचर्स खरीदारी करने की राय है। थ्री फोर्टी थ्री, तीन सौ तैंतालीस का होगा आपका स्टॉपलॉस, तीन सौ पचपन, तीन सौ उनसाठ, तीन सौ चौसठ, तीन टारगेट के लिए three fifty five, three fifty nine, three sixty four. Similarly हमेशा सेंटिमेंटल इनका कनेक्शन है वोडाफोन आइडिया के साथ, वोडा के साथ घटता है, वोडा के साथ बढ़ता है।
है बिल्कुल है। करेक्ट सर।
आ, अभी हालांकि थोड़ा डिस्टिंक्टिवली मजबूत दिख रहा है वोडाफोन के मुकाबले में, सो सेंटिमेंटली तो पॉजिटिव है ये जो रेस्पॉन्स वोडाफोन आइडिया के आईपीओ को मिला है, एफपीओ को मिला है। लेकिन इसके साथ ही आज सीएलएसए की तरफ से एक बड़ा अपग्रेड आया है और तीन सौ पैंतीस रुपये इनका पुराना टारगेट था, बढ़ाकर सीधा चार सौ पचास किया है। मुझे लगता है ये स्टॉक भी कमाल दिखाने को तैयार है। तो ये दो। तीसरा स्टॉक टेलीकॉम स्पेस से, एनी गेसेस?
टेलीकॉम स्पेस से हाँ,
देखो रिलायंस तो मैं डिस्कस कर ही चुका हूँ,
हेक्साकॉम,
थोड़ा सा अलग है, वो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर नहीं है, इक्विपमेंट वाला है, और वो है तेजस नेटवर्क।
हाँ ओके, तेजस
मैं रिकमेंड इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि कल सत्रह परसेंट ऑलरेडी स्टॉक बढ़ा है।
ऑलरेडी चल चुका है।
ये स्टॉक वो है जो तीन सौ सवा तीन सौ रुपये से लगातार हम इसको रिकमेंड कर रहे हैं, जब से टाटा ने इसको लिया है उसके बाद से इस कम तेजस नेटवर्क से पता नहीं चलता कि ये टाटा की कंपनी है, हाँ नाम से पता है, लेकिन टेलीकॉम इक्विपमेंट बनाने में जो टाटा के लिए लीडिंग कंपनी हो चुकी है, क्या रिजल्ट्स आए, ज़बरदस्त तोड़फोड़ रिजल्ट्स हैं।
करेक्ट सर, नाम से नहीं पता चलता,
आय चार साढ़े चार गुना बढ़ी है, कामकाजी मुनाफा लॉस से प्रॉफिट में ही है, मार्जिन्स देख लीजिए, मुनाफा देख लीजिए, एक थोड़ा सा अगर इनकम का आंकड़ा भी है, लेकिन उसके बावजूद ऑपरेशनल फ्रंट पर बहुत मजबूत नंबर है। एक साल में पैंतालीस परसेंट बढ़ चुका है दी स्टॉक,
ऑलरेडी भाग चुका है,
लेकिन नंबर्स बहुत बढ़िया, बढ़िया नहीं बहुत ही बढ़िया है।
बहुत ही बढ़िया नंबर्स।
तो बाय रिकमेंडेशन इसलिए नहीं, कल ऑलरेडी भाग चुका, आज भी हो सकता है भागे गैप से खुल जाए, बट क्योंकि अब वो रिस्क रिवॉर्ड अब फेवरेबल नहीं रहा, बट अगर आपके पास है तो पोर्टफोलियो में दबा के रख लीजिए।
आज के सारे शेयर्स टेलीकॉम ही है, रिलायंस भी एक तरह से वही हुआ, पूरा सेक्टर ही वो हो गया।
सेक्टर वीक ये सेक्टर री रेट हो रहा है, जिस किसी के पास टेलीकॉम पड़ा है बेचने की सोचे भी ना।
अब नहीं सोचो। चलिए तो।